साथियों जय भीम, मैं हूँ इंजीनियर स्नेहा और आप देख रहे हैं National Chaupal. इस वक्त हम बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश कार्यालय लखनऊ में हैं और ये जो सड़क है ये बहन कुमारी Mayawati जी के आवास की तरफ जाती है और ये जो आप देख रहे हैं ये जो सारी सजावट है, ये जो पोस्टर बैनर लगे हुए हैं, ये पताका लगी हुई है और ये सारे आप होल्डिंग्स देख रहे हैं, ये बहन कुमारी Mayawati जी के आवास की तरफ जाते हुए और लगातार ये इसी प्रकार की सजावट है जो आवास तक की गई है। आज बहन Mayawati जी का जन्मदिन था और जन्मदिन है और आज बहन कुमारी Mayawati जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों को लेकर आज हम बात करेंगे। आपको बता दें कि आप लगातार जो बात करते हैं हमारे चैनल पर, जब भी आते हैं National Chaupal पर कमेंट करते हैं तो कमेंट के माध्यम से आप हमेशा ये कहते हैं कि EVM Ban करना चाहिए। EVM को लेकर आपके हमेशा सवाल होते हैं, आपका ये कहना होता है कि EVM को लेकर आवाज़ उठानी चाहिए। आज बहन कुमारी Mayawati जी ने EVM को लेकर एक बड़ा ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि वो दिन दूर नहीं है कि भारत के अंदर EVM Ban ना हो, आने वाले समय में जल्द ही भारत में Ban होगी EVM. ये बड़ी बात बहन कुमारी Mayawati जी ने कह दी। उन्होंने कहा है कि विकसित राष्ट्रों में, विकसित देशों में जिस प्रकार से EVM पर पाबंदी लगाई गई उसी प्रकार से देश में भी लगाई जाएगी और अब देश के चारों तरफ से, चारों कोनों से EVM की खिलाफत हो रही है और आम लोग भी इसे एक जन आंदोलन के रूप में देख रहे हैं। तो बहन कुमारी Mayawati जी ने EVM को लेकर एक बड़ा ऐलान कर दिया। इसी के साथ साथ आपको ये बताया कि बहन Mayawati जी ने चुनाव को लेकर 2024 के चुनाव को लेकर, लोकसभा के चुनाव को लेकर भी बड़ी बात कही है। बहन Mayawati जी ने कहा है कि वो किसी के साथ नहीं जाएगी। बहन कुमारी Mayawati जी ने कई उदाहरण दिए हैं। उन्नीस सौ छियानवे का उदाहरण दिया है कि उन्होंने उन्होंने कांग्रेस के साथ इसके पहले गए थे, उसके बाद बहुजन समाज पार्टी को नुकसान उठाना पड़ा। ये बड़ी बात बहन Mayawati जी ने कही है। इसी के साथ साथ Mayawati जी ने यह भी कहा है कि समाजवादी पार्टी के साथ भी बसपा ने गठबंधन करके देखा है और जिस प्रकार से समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव पर बहन Mayawati जी आज जमकर हमलावर भी हुई हैं। उन्होंने कहा गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं अखिलेश यादव। तो ये बहन Mayawati जी के आज के शब्द थे। Mayawati जी का आज का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में महत्वपूर्ण ये ये मुद्दा था कि 2024 के लोकसभा चुनाव में वो अकेले चुनाव लड़ेगी, किसी के साथ नहीं जाएगी। हाँ, चुनाव के बाद वो किसी के साथ जाने का सोच सकती है। साथ ही उन्होंने ये भी कह दिया कि अब हम किसी को भी मुफ्त में जो है समर्थन नहीं देंगे, किसी की भी सरकार बने हम उन्हें समर्थन नहीं देंगे, अपने शर्तों पर देंगे, अपने अपनी बातों को मनवाने के लिए अपने समाज के हितों में ही समर्थन देंगे। ये बड़ी बात बहन Mayawati जी ने कही है। तो आने वाला 2024 का जो चुनाव है, लोकसभा का चुनाव, इसे बहुजन समाज पार्टी अपने अकेले बलबूते चुनाव लड़ने की घोषणा बहन Mayawati जी ने की, की है। ना सिर्फ आज ही की है, इसके पहले भी बहन कुमारी Mayawati जी ने कई बार इस बात का, इस बात की घोषणा की है, कई बार इस बात को लेकर ये कहा है कि बसपा जो है वो अकेले अपने बलबूते चुनाव लड़ेगी। लेकिन फिर भी मीडिया के माध्यम से और कई राजनीतिक चिंतकों के माध्यम से ये लगातार कयास लगाए जा रहे थे कि बसपा जो है वो इंडिया अलायंस के साथ जा सकते हैं। चूँकि इंडिया अलायंस के नेताओं ने भी कई बार बयानबाजी की है और इतना ही नहीं, बहुजन बहुजन समाज पार्टी को लेकर कांग्रेस के जो प्रदेश उत्तर प्रदेश के जो प्रभारी हैं अविनाश पांडे, उनका भी बयान आया था। उन्होंने कहा था कि कांग्रेस कांग्रेस के जो जो हमारे जो लोग हैं, कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं, वो बसपा के लोगों से संपर्क में हैं और आने वाले पंद्रह तारीख तक बहुत कुछ हो सकता है। तो ये बड़ी घोषणा का इंतज़ार लोग कर रहे थे। तमाम लोगों को लग रहा था कि पंद्रह तारीख आएगी तो कुछ बड़ी घोषणा हो सकती है, लेकिन सारे प्रिडिक्शन आज फेल हो गए हैं। बहन कुमारी Mayawati जी ने कहा है कि हम कांग्रेस बीजेपी पर उन्होंने जमकर हमला किया है। अखिलेश यादव के साथ साथ बहन कुमारी Mayawati जी ने कांग्रेस बीजेपी पर भी हमला किया। उन्होंने कहा है कि ये दोनों जो पार्टियाँ हैं, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी, इन, इनके साथ इनके साथ बसपा ने पहले से गठबंधन कर चुकी है और उससे हमारा जो बेस वोट होता है वो ट्रांसफरेबल है और चूँकि बसपा का जो लीडरशिप है वो दलित नेता के पास है और इसी वजह से जो सवर्ण वोट है वो सवर्ण वोट हमको नहीं मिलता है। तो जो जो कि कांग्रेस बीजेपी का जो बेस वोट है वो सवर्ण वोट है और जो कि हमें कभी नहीं मिलता है गठबंधन करने के बाद भी। अखिलेश यादव को तो कह दिया कि वो गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। वहीं आपको ये बताएँ कि आज के इस मौके पर बहन कुमारी Mayawati जी ने मेरे संघर्ष में जीवन एवं बीएसपी मूवमेंट का सफरनामा, यह किताब जो है, इस किताब को अंग्रेजी संस्करण और हिंदी संस्करण ऐसे दो किताबों का आज उन्होंने विमोचन भी किया है। इस मौके पर बहन कुमारी Mayawati जी बड़ी खुश भी नजर आ रही थी। बहन Mayawati जी ने आज कई सवालों के जवाब भी दिए हैं। आज पत्रकारों से बहन Mayawati जी ने वार्तालाप भी की। बहन Mayawati जी ने पत्रकारों से, पत्रकारों के सवालों के जवाब दिए हैं। बहन Mayawati जी को पूछा गया कि आप प्राण प्रतिष्ठा में जाएंगी क्या? बहन कुमारी Mayawati जी ने कहा कि अभी हमारे पास बहुत काम है, हम चुनावी चुनावी काम में व्यस्त है और इसी वजह से हम नहीं जा पाएंगे या फिर नहीं जा पाएंगे ऐसा नहीं कहा, इन्होंने कहा अभी तक फैसला नहीं लिया है। तो ये बहन कुमारी Mayawati जी ने कहा। लेकिन उन्होंने ये भी कहा है, जो कि इसके पहले भी बहन Mayawati जी ने ये बात दोहराई थी कि इस, अगर जिस प्रकार से आज अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण हो रहा है उससे हमें कोई आपत्ति नहीं है और भविष्य में जब भी कभी मस्जिद का निर्माण होगा उससे भी हमें कोई आपत्ति नहीं है। ये बड़ी बात कही है। नरसिम्हा राव का जो बया, जो जो बात कही थी, लोकतंत्र का चमत्कार जो बहन Mayawati जी को कहा था, इस पर भी लोगों का ये कहना था, पत्रकारों का ये कहना था कि आपको लोकतंत्र का चमत्कार कहा जा रहा है और, और आपको भारत के प्रधानमंत्री के तौर पर देखा जा रहा है, आपका क्या मानना है? बहन कुमारी Mayawati जी ने इस पर मुस्कुराते हुए कहा कि हम ऐसे हम ऐसे ऐसे विचारों का, ऐसी ऐसी बातों का हम हम स्वागत करते हैं और मुस्कुराकर बहन Mayawati जी ने इसे टाल दिया। तो ये एक बात है, लगातार आप तमाम जो व्यूअर्स है, दर्शक है, जो बहुजन समाज पार्टी के समर्थक हैं और आप लोग जो है बहन Mayawati जी को लेकर हमेशा से आज एक ट्रेंड भी चलाया कि भारत की बेटी बहन जी, ये ट्रेंड आप लोगों ने चलाया और पूरे ट्विटर पर चल रहा था। कल रात से ही ये जो ट्विटर ट्रेंड है वो चल रहा था। इसी के साथ साथ बहन Mayawati जी को लेकर नेक्स्ट पीएम बहन जी, इस बात को लेकर भी लोगों की तरफ से आवाज़ आ रही थी। और उन तमाम बातों पर आज बहुजन समाज पार्टी क्या कुछ सोचती है, उन तमाम चीज़ों का आज बहन Mayawati जी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही है। बहन Mayawati जी ने ये भी कहा है कि हमने चार बार इस, इस प्रदेश के अंदर सरकार चलाई और सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय के आधार पर ये सरकार चलाई। हमने हमने किसी भी धर्म के धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि हमने लोगों को लाचार नहीं बनाया और उन्हें डिपेंडेंट डिपेंडेंट नहीं रखा अपने सरकार के ऊपर या फिर अपने ऊपर। बहन Mayawati जी ने कहा हमें उन तमाम लोगों को इंडिपेंडेंट बनाया और उन्हें अपने पैरों पर खड़ा करने का जो है वो बड़ा काम बहन Mayawati जी ने किया है। तो आज जन्मदिन के मौके पर बहन कुमारी Mayawati जी ने बड़ी बातें कही हैं, जो कि महत्वपूर्ण मुद्दा यही है कि EVM को लेकर बहन Mayawati जी का बड़ा सवाल रहा है। दूसरा ये है कि आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में बसपा किसी के साथ नहीं जाएगी। बसपा जो है वो अपने बलबूते चुनाव लड़ने वाली है, ये अभी बहन Mayawati जी ने ऐलान किया है। हालांकि ये राजनीति में कुछ भी संभव और कुछ भी असंभव नहीं है। जिस जो लोग अभी भी कयास लगा रहे थे बसपा के इंडिया अलायंस के साथ जाने के, तो ये यहाँ तक ये एक बात तो आज साफ हो गई कि बसपा जो है वो इंडिया अलायंस के साथ नहीं जाएगी। लेकिन एक और दरवाज़ा अभी खुला है, एक और खिड़की अभी खुली है, क्या बसपा तीसरा मोर्चा बनाएगी? ये इस पर अब लोग विचार करने लगे हैं, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी को लेकर और भी ऐसे कई अन्य दल है बसपा के अलावा कि जो इंडिया इंडिया अलायंस का भी हिस्सा नहीं है, इंडिया का भी हिस्सा नहीं है। तो क्या कुछ होगा वो तो वक्त बताएगा। फिलहाल आज बहन कुमारी Mayawati जी के जन्मदिन के मौके पर पूरे देश में जन कल्याणकारी समारोह मनाया जा रहा है, लोगों की मदद की जा रही है। और आज बहन Mayawati जी ने अपने किताब के जरिए ये कहा है कि ये किताब आने वाले बहुजन समाज के तमाम युवाओं को मार्गदर्शन करेगी और उनके लिए प्रेरणा बनेगी। तो आज उस किताब का विमोचन बहन Mayawati जी ने कर दिया है। तो आज के इस बहन कुमारी Mayawati जी के जन्मदिन के मौके पर आप तमाम लोगों को बहुत बहुत बधाई, मंगल कामनाएं। आपका क्या मानना है, आज बहन कुमारी Mayawati जी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया उसका भी वीडियो हमने इस अपने चैनल पर डाल दिया है। आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में लिखिए। बने रहे National Chaupal पर, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।